Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज हमारे पास जो क्वेश्चन है वो आपका क्वेश्चन नंबर 15 का बी वाला है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 का आपका बा क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि आपसे क्या कह रहा है कि नायलॉन जो कि आपका क्या है, एक पॉलीमर है, क्या है आपका पॉलीमर है, ठीक है। इस पर क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखना है, टिप्पणी लिखना है किस पर, पॉलीमर पे, ठीक है। पॉलीमर आपका क्या है, Nylon 66, ठीक है, Nylon 66। तो सबसे पहले अगर हम इसके बनाने की विधि की बात करें, नायलॉन को किस तरह से तैयार किया जाता है, तो कह रहा है इसे पॉलीहेक्सा, क्या, पॉलीहेक्सा मिथाइलिन एपेडिमाइड, ठीक है, पॉलीहेक्सा मिथाइलिन एडिपीमाइड, ये ध्यान रखना है, ठीक है, पूरा नाम पॉलीहेक्सा मिथाइलिन एडिपेमाइड, पॉलीहेक्सा मिथाइलिन एडिपेमाइड प्लस और क्या होगा, इसको ये कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं इसको, जो आपका पॉलीमर है, ठीक है, Nylon 66, इसका नाम ये आपको याद रखना है, जो कि क्या दे रखा है, पॉलीहेक्सामिथाइलिन एडिपेमाइड, पॉलीहेक्सामिथाइलिन एडिपेमाइड, ठीक है, याद हो गया। इस नाम से भी आपको इसको पूछा जा सकता है। यह है एडिपिक अम्ल, क्या, एडिपिक अम्ल, और आपका क्या होगा, हेक्सामेथिलीन डाई एमीन, हेक्सामेथिलीन डाई एमीन के संघनन बहुलीकरण द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो इसका जो फॉर्मेशन है या इसको बनाया जाता है वो किससे बनाया जाता है, एडिपिक एसिड। एक क्या होगा आपका, एडिपिक एसिड होगा, दूसरा क्या होगा, हेक्सामेथिलीन डाई एमीन, इन दोनों का कंडेंसेशन कराया जाएगा, ठीक है, संघनन कराया जाएगा। संघनन में आपका क्या निकलता है, जो वाटर मॉलिक्यूल होता है वो आपका बाहर निकल जाता है, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल हो या अल्कोहल हो, ये आपके बाहर निकल जाते हैं। कह रहा दोनों एकलकों में, दोनों एकलकों में छह कार्बन कॉमा छह कार्बन परमाणु होते हैं, दोनों में क्या होते हैं, छह छह कार्बन के परमाणु होते हैं, इसलिए इसको 66 कहते हैं, छह छह कहते हैं, इसलिए इसे Nylon 66 कहते हैं। क्या कहते हैं, Nylon 66 कहते हैं। अब देखो क्या है, एक एडिपिक अम्ल है, इसमें भी आपके छह कार्बन होंगे, और एक क्या है आपका हेक्सामेथिलीन डाइएमीन, इसमें भी आपके छह कार्बन होंगे। तो चलिए हम बात कर लेते हैं किस तरह से ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं और किस तरह से बनाते हैं आपका पॉलीहेक्सामिथाइलिन एडिपेमाइड, पॉलीहेक्सामिथाइलिन एडिपेमाइड, या इसको कहते हैं Nylon 66, ठीक है, क्या कहते हैं, Nylon 66। यहाँ पर ये एडिपिक एसिड है आपका, क्या है, एडिपिक एसिड है, जो कि इसमें थोड़ा सा कुछ गलत लिख दिया है। ये ऑक्सीजन यहाँ पर, यहाँ पर ना होकर कहाँ पर होगा, इस वाले कार्बन पे, और इस पे क्या होगा, OH, ठीक है, क्या होगा आपका, OH होगा, और ये हाइड्रोजन यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है।
ये ऐसे लिख लो N H O single bond C double bond O single bond, bracket में आपका सी एच टू का होल फोर रहेगा। क्या रहेगा? ब्रैकेट में आपका सी एच टू का होल फोर रहेगा, प्लस और सिंगल बॉन्ड कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ और सिंगल बॉन्ड आपका ओ एच। ये है आपका एडिपिक एसिड। क्या है आपका? Adipic acid. अब ये किससे रिएक्शन करेगा? अब ये रिएक्शन करेगा हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन से। किससे? हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन, यानी कि दो एन एच टू ग्रुप लगे होंगे आपके दोनों साइड में और क्या होगा, छह कार्बन होंगे, ठीक है। हेक्सामिथाइलिन यानी कि मिथाइलिन कितने होंगे, छह। तो ये क्या हो गया आपका एन एच टू, ये, ये नाइट्रोजन है आपका, ओ सॉरी, ये आपका हाइड्रोजन है, ये नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन से आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं। ये हाइड्रोजन यहाँ नहीं, इस वाले नाइट्रोजन से लगाओ, ठीक है, इस वाले नाइट्रोजन से हाइड्रोजन लगाओ। तो यानी कि इस नाइट्रोजन से आपका एक हाइड्रोजन ये लगा हुआ है, एक हाइड्रोजन आपका ये लगा हुआ है। बीच में क्या है, एक लंबी श्रृंखला है C H two C H two आपका छह बार लिखा हुआ है। कितनी बार लिखा हुआ है? छह बार लिखा हुआ है। फिर आपका क्या है, एन एच टू, ठीक है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन लगा लो, तो ये हो जाएगा आपका डाइअमीन, ठीक है। और क्या है आपके हेक्सामेथिलीन, ठीक है, क्या है, हेक्सामेथिलीन डाइअमीन। अब ये दोनों आपस में क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे। तो इसको क्या कर सकते हैं हम, ऑटोक्लेव में एच टू घोल कर भी इसको हम क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। और 200 डिग्री, ये क्या है, 220 वायुमंडलीय दाब होगा यहाँ पर, 220 वायुमंडलीय दाब पर इसको हम ट्रीट करेंगे। टेम्परेचर कितना होगा, 270 से 280 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये कंडीशंस है जो कि इसके लिए फुलफिल करनी होती है, या इसके लिए ये कंडीशंस की रिक्वायर होती है, ठीक है। टेम्परेचर कितना होगा, 270 से 80, वायुमंडलीय दाब लगभग 220 के आसपास, और हम ऑटोक्लेव एच टू ओ में घोल कर भी इसको बना सकते हैं। तो ये दोनों जब आपस में रिएक्शन करेंगे तो यहाँ से माइनस क्या निकल जाएगा आपका एच टू ओ, ठीक है, क्या निकल जाएगा एच टू ओ। इसका सी डबल ओ एच का जो ओ एच है वो और एन एच टू का एक हाइड्रोजन, यहाँ से एच टू ओ आपका बाहर निकल जाएगा और बनेगा कि ये आपस में एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, ठीक है, यानी कि कार्बन इस नाइट्रोजन से जुड़ जाएगा जाके। तो इतना वाला ये जो पोर्शन है आपका ये इधर लगा हुआ है, मान लो एन, ये वाला कार्बन जिससे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा हुआ है, बीच में क्या है सी एच टू का होल फोर है, क्या है सी एच टू का होल फोर है। इसके बाद जो आपका अगले वाला कार्बन है इस पे भी क्या है डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, सिंगल बॉन्ड। अब क्या है इस वाले, इस वाले कार्बन जो OH लगा हुआ था ये OH बाहर चला गया एन एच टू के एक हाइड्रोजन के साथ में, तो नाइट्रोजन पे एक हाइड्रोजन रह गया। अब यहाँ पर ये नाइट्रोजन आ गया, इससे क्या है एक आपका हाइड्रोजन लगा हुआ है। बाकी जो आपके ब्रैकेट में सी एच टू का होल सिक्स है उसको यहाँ लिख दो, वरना इसको बहुत लंबा लिखना पड़ेगा, C H two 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 छः बार लिखना पड़ेगा।
बाकी आपका आगे क्या बचा हुआ है? एन एच टू क्या बचा हुआ है? एन एच टू ठीक है? ये क्या है आपका? आगे ऐड करने वाली चेन है तो ये इसी तरह से बहुत सारे आपस में मिलते जाएँगे कंबाइन होते रहेंगे और क्या बना लेंगे आपका? नायलॉन क्या बना लेंगे? नायलॉन ठीक है? तो चार कार्बन ये हैं, पाँच, छः, ठीक है? तो छः कार्बन आपके यहाँ पर हैं और छः कार्बन आपके यहाँ पर हैं, ठीक है? दोनों तरफ़ आपके छः छः कार्बन है, इसलिए इसको कहते हैं Nylon 66 क्या कहते हैं? Nylon 66 कहते हैं, ठीक? इसके आगे इसके यूजेज दे रखे हैं, दो एक इनको देख लो। उपयोग, नायलॉन सिक्सटी, Nylon 66 के उपयोग क्या है? इसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? 250 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, यानी कि यह 250 डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघल जाता है और यह इतने ताप तक मैकेनिकल प्रॉपर्टीज बनाए रखता है। कितने? 125 डिग्री सेंटीग्रेड तक ये क्या करता है? अपने यांत्रिक गुणों को बनाए रखता है। इसे पिघलाकर धागे के रूपों में बदला जा सकता है, यानी कि ये जो आपका Nylon 66 है इसको पिघलाकर हम धागे भी बना सकते हैं, ठीक है? किस क्या बना सकते हैं? इसके धागे या रेशे भी इससे बनाए जा सकते हैं। कह रहा है टायर, रस्सी, कारपेट आदि के बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है, यानी जो टायर होते हैं वो भी आपके किसके बने होते हैं? नायलॉन के। रस्सियां भी कुछ आपकी नायलॉन्स की बनी हुई होती हैं, ठीक है? तो ये तो था आपका Nylon 6,6, ठीक है, Nylon 66। नेक्स्ट अगले वीडियो में हम बात करेंगे पॉलीस्टायरीन की, ठीक है, पॉलीस्टायरीन की। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video.